हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं लाई हूँ बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में pav bhaji बनाने की रेसिपी और इसी की रेसिपी आज आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए बनाने के लिए मैं दिखा देती हूँ मैंने क्या क्या यूज किया। सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलू ले लिए हैं, तीन टमाटर लिए हैं, मटर ली है, गाजर ली है, इमली ली है, लौकी ली है। तो ये सारा सामान मैंने लिया है pav bhaji के लिए। तो सबसे पहले मैं लौकी को बिल्कुल बारीक बारीक पीस में काट लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने लौकी बिल्कुल बारीक बारीक पीस में काट लिया। अब इसे डाल दूँगी कुकर में। इसी तरीके से मैं अपनी सारी सब्जियों को काट कर उबालने के लिए कुकर में डाल दूँगी। तो यहाँ पर ये गाजर ले ली है मैंने और गाजर को बिल्कुल बारीक बारीक पीस में काट लिया है। अब डाल देंगे हम अपनी गाजर। यहाँ पर मैंने गाजर भी डाल दी है। ये मैंने आलू काटे हैं, आलू को भी डाल देंगे अब हम कुकर में। यहाँ पर मैंने कुकर में आलू डाल दिए हैं। अब डाल दूँगी मैं इसमें थोड़ी सी हरी मटर। अब इन सारी सब्जियों को हम बॉईल कर लेंगे। तो इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक और हल्दी। ये मैंने हल्दी डाल दी है। तो अब इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हम पानी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा पानी डालना है। और इसे दो सीटी लगाकर पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो हम कुकर को अच्छे से बंद कर देंगे और इसे दो सीटी आने तक हाई फ्लेम पर और उसके बाद पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, जिससे कि हमारी सब्जियां अच्छे से घुट जाएंगी। तो जब तक हमारी सब्जी पक रही है तब तक हम इमली को गर्म पानी में भिगो कर रख देते हैं। अभी देखिए हमारी सब्जी तैयार हो गई है। तो चलिए कुकर खोल कर देख लेते हैं किस तरीके की सब्जी हमारी तैयार हुई है। ये देखिए सब्जी अच्छे से पक गई है। तो चमचे से इस तरीके से चेक कर लेंगे। अभी सब्जी हमारी बिल्कुल ड्राई लग रही है। जब इसमें इमली का पानी डल जाएगा तो ये थोड़ी सी ग्रेवी वाली हो जाएगी। यहाँ पर मैंने टमाटर ले लिया है फ्राई करने के लिए और करी पत्ता, और pav bhaji के साथ खाने के लिए बिल्कुल बारीक बारीक प्याज, हरी मिर्च काट लिया है, ये हरा धनिया काट लिया है ऊपर से डालने के लिए। तो अब यहाँ पर हमारी इमली अच्छे से फूल गई है। तो इमली को हम अच्छे से गुठलियों से रेशा इसका अलग कर लेंगे मसलते हुए और इसे एक छन्नी की हेल्प से छान लेंगे। तो यहाँ पर इमली का गाढ़ा रेशा तैयार हो गया है भाजी में डालने के लिए।
ये देखिए, ये अच्छा गाढ़ा रेशा हमारा तैयार हो गया है। तो अब मैं फ्राई करने के लिए सामान ले लेती हूँ। तो फ्राई करने के लिए मैंने थोड़ी सी ली है सरसों, पीली सरसों है यहाँ पर ये। थोड़ा सा ले लिया मैंने लंबा लंबा काट के अदरक, थोड़ी सी ले ली है राई और थोड़ा सा ले लिया करी पत्ता। देखिए, भाजी को छोंकने के लिए करी पत्ता ज़रूरी होता है। करी पत्ते से उसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें चढ़ा दूँगी सरसों का तेल। सरसों के तेल को अच्छे से पकने के बाद उसमें डाल देंगे हम सबसे पहले अपना जो फ्राई करने के लिए सामान लिया था वो। जब राई और सरसों अच्छे से चटक जाएँगी तो इसमें डाल देंगे हम अपने टमाटर। अब टमाटर को पकने के लिए हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ी सी डाल देंगे इसमें हींग और अच्छे से चलाते हुए इसे पकने देंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है क्योंकि नमक हम भाजी को उबलते टाइम भी डाल चुके हैं। और थोड़ा सा डाल देंगे धनिया पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी डाल देंगे हींग। यहाँ पर इन सारे सामान को अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और टमाटर को अच्छे से मैश कर लेंगे। टमाटर अच्छे से मैश हो जाएगा तो उसके बाद डाल देंगे हम इसमें इमली का पानी। तो अब ये देखिए टमाटर ने अच्छे से चिकनाई छोड़ दी है और टमाटर मैश भी हो गया है। तो इसमें डाल दिया है अब मैंने ये इमली का पानी। अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और उबाल आने का वेट करेंगे। अब ये देखिए उबाल आ गया है तो अब इसमें डाल देंगे हम अपनी उबली हुई भाजी। तो यहाँ पर मेरे पास जो भी सब्ज़ी अवेलेबल थी मैंने भाजी में वो सब्जियाँ डाली हैं। अगर आपके पास और भी कोई सब्ज़ी है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर मैंने ये सब्ज़ी डाल दी है। अब अच्छे से चलाते हुए सब्ज़ी को मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर मेरी ये भाजी तैयार हो गई है, अच्छे से मिक्स हो गई है। ये देखिए कलर भी अच्छा आया है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो यहाँ पर अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे। तो गर्मा गर्म भाजी तैयार है तो इसमें डाल देंगे हम ऊपर से गरम मसाला थोड़ा सा। तो भाजी तो हमारी तैयार हो गई है, अब हम अपने पाव सेक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये बर्गर वाले पाव लिए हैं, आपको जो पसंद है आप वो पाव ले सकते हैं। तो अब इनको मैं बीच से दो पीस में कट कर लूँगी और तवे पर घी लगाकर अच्छे से सेक लूँगी। आप चाहें तो बटर में भी सेक सकते हैं। यहाँ पर मैं घर का घी यूज कर रही हूँ। अभी देखिए दोनों तरफ इस तरीके से घी लगाकर अच्छे से क्रिस्पी करते हुए सेक लेंगे।
अभी देखिए ये हमारे पाव अच्छे से सिक गए हैं। तो अब ये देखिए ये हमारे पाव सिक गए हैं, क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब हम लगा लेते हैं अपनी थाली। तो यहाँ पर थाली में मैंने डाल दिया गर्मा गर्म भाजी, ऊपर से डाल दिया पनीर, थोड़ा सा डाल दिया हरा धनिया, यहाँ पर डाल दिया है खीरा, ये प्याज, नींबू और हरी मिर्च, और यहाँ पर छोटे छोटे पीस कर लिए मैंने पाव के। तो ये गर्मा गर्म थाली तैयार है pav bhaji की। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you.